ना लाइपदी तोंका नौकर होते हैं देखिए दिनांग 13 दसको रात में बाहर से चोर आये थे चोरी किये थे और मौके पे पकड़े गए थे एक को पोलिस ने पकड़ा था काफी गुत्तम गुत्ता होने के बाद और एक पबलिक ने पकड़ा था सोर होने पे एक घर में चोरी किये थे ये दूसरे घर में चोरी करते समय जाग हो गई थी तो पकड़ गिये थे काफी मेनत किया था पुलिस ने दो लोग पकड़े गये थे उन्होंने जो नौन बताये थे वो नाम अनिल खां और दानिस का अनिल और दानिस का नाम बताये था दो तो चले गये थे अनीस और मोहबद तो पकड़े गये थे दोनों का नाम बताये थे तो इनके पीछे पुलिस हैं ये साजहापूर बरेली पदाईउं के रहने वाले हैं वहां से आ करके जो बावरिया टाइप की होते हैं जो चैमार गाइंग वाले पहले भी यहां कर वह खटना कर अपर मुझे बहुन दिक्त हुए इनको ढोडने में इसलिए मैं उसको चाहता हूँ कि कारवाई को इसे ओसे काम किया था किसी दुसरे के अधार लगा कि कि असे परिशान रही है अब तर वह गाड़ी पनामत और मुझी में इन से 28,000 रुपे बनामद हुए जो कट्टे बनामद हुए और क्योंकि जो लूटे थे सामान ये कापी तो बेंच दिया था इनोंने बाकि अभी एक जो मेन अभ्यूक्त और भी बचा हुआ है जिसके पास बताते हैं कि सब सामान है राजेस खान वो फरार है उसको भी हम कादरी का प्रतर्शन किया है धोलना इस्पेक्टर और स्वाट्यम मुकेश ने बहुत जावाजी से काम किया ये रियल वर्क है कि इनको ढूंड के निकाल के ले आना वही गाड़ी ले आना उस गाड़ी की पूरी लोकेशन है हमारे या उस दिन आते हुए तो उनको जाने से और इनके मोबाइल से जो हमें नंबर मिले हैं 25-30 उनको हम जो है साट आउट कर लेंगे तो हमारा पूरा रेंज पूरा जोन यह जो ठंडी के समय में इनका लहर चलता है अपरादियों का उससे निजाद मिल पाएगी पूरे चेतर को म की आपादियों की बैद की कांदिये आपदैका कौफी है दो चोरी तो यहीं और कई कबूला है इन्होंने अभी इक के संवन से जन्मादों से मगा रहे हैं यह पेशेवर जिने बावरिया शब्दमद्र लोग देते हैं पेशेवर बावरिया कहलो उस तरह की स्थार्श कि जाके जो है ये डगेती और चोड़ी कर रहा है